दोस्तों आपको ये तो पता होगा जब आपको मकान बनाना होता है तो ब्रिक की calculation कैसे की जाती है या ब्रिक को हम लोग काउंट कैसे करते हैं, नंबर्स में करते हैं। बट जब आप पत्थर का मकान बना रहे होते हैं तो आपको पत्थर की calculation कैसे करते हैं ये आज हम आपको बताने वाले हैं इसके वीडियो में। तो ये आप मेरे पीछे पत्थर का ढेर देख रहे हैं, तो इसको कैलकुलेट कैसे किया जाता है ये बताते हैं अब आगे। तो दोस्तों ये है हमारे बहादुर भाई, जिन्होंने कि ये जो है पत्थर की जो है ना, ये इसको कहते हैं पत्थर का चट्टा कहते हैं इसको, ठीक है। और ये चट्टा जो होता है हमारा, ये चट्टा जो है एक चट्टा में कितना, कितने मीटर का, कितने फुट का होता है बहादुर? ये पाँच फुट, पाँच बाई एक का एक जो चट्टा होता है ना, जो हम calculation करते हैं ब्रिक वर्क ये, ये पत्थरों की, तो पाँच फुट बाई पाँच फुट बाई पाँच फुट, मतलब जो हमारा वॉल्यूम निकलता है वो पाँच फुट लंबा होना चाहिए एक चट्टा, पाँच फुट ऊंचा और पाँच फुट चौड़ा होना चाहिए, ठीक है। तो इसके हिसाब से जो है हम इसकी calculation करते हैं, ठीक। तो इन लोगों ने इसको किया है, तो देखते हैं हमारा ये कितना बड़ा है इसके चट्टे को। बहादुर आइए एक बार, ये देखिए, देखो तो, तो देखिए दोस्तों, तो ये जो है हमारा दस फीट आ रहा है, दस फीट ये हमारा लंबा हो गया। तो मतलब क्या हो गया दोस्तों, यहाँ पर दो चट्टे की ये है लंबाई इन्होंने ले ली है। और इसको देखेंगे चौड़ाई देखते हैं इसकी अगर हम, तो चौड़ाई जो है, चौड़ाई होना चाहिए ठीक पाँच फीट, ठीक। और इसकी ऊंचाई जो होती है पाँच फीट होनी चाहिए, ठीक। तो पाँच फीट ऊंचाई जो है अभी पाँच फुट ऊंचा होना चाहिए। तो अभी थोड़ा सा है, जैसे इसमें अभी थोड़ा सा कम है, तो जब हो जाएगा तब ये पूरा का पूरा जो है चट्टा काउंट होगा। तो ये कितने चट्टे हो गए, ये दो चट्टे हम लोग काउंट करेंगे, ये दो चट्टे यहाँ पर लगे हुए हैं। इस तरह से जो है ना, जो ब्रिक, जो पत्थर की जो है हम लोग calculation करते हैं। ईंट को तो आप नंबर्स में काउंट कर सकते हो, लेकिन आप पत्थरों को जो है आपको इस तरह से काउंट करना होता है। तो एक चट्टा जो होता है पाँच फीट बाई पाँच फीट बाई पाँच फीट का होता है, ठीक है। तो उम्मीद कर रहे हैं ये समझ में आया होगा आपको कि पत्थरों की जो है calculation कैसे की जाती है चट्टे के हिसाब से। पहाड़ों में जो है चट्टे के हिसाब से पत्थरों को कैलकुलेट किया जाता है, ठीक। तो पाँच फीट बाई पाँच फीट बाई पाँच फीट का एक एक चट्टा कैलकुलेट होता है हमेशा।